हेलो फ्रेंड, स्वागत करता हूं आपका अपने यूट्यूब चैनल स्पीकिंग बुक में। आज हम डिस्कस करेंगे fuel feed system क्या होता है, यह फ्यूल को फ्यूल टैंक से इंजन मैनिफोल्ड में फ्यूल को कैसे ट्रांसफ़र करता है और यह सिस्टम जो होता है कितने टाइप के होते हैं। चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहले हम बात करते हैं fuel feed system की। तो fuel feed system वह सिस्टम होता है जिसके थ्रू हमारा फ्यूल फ्यूल टैंक से इंजन मैनिफोल्ड में एंटर करता है, ताकि वहाँ से यह इनलेट वॉल के थ्रू इंजन सिलेंडर के अंदर एंटर कर सके। इसके अंदर देखेंगे हमारे बहुत सारे पार्ट्स होते हैं, जैसे fuel tank, fuel pump, filter, carburettor. अगर यहाँ पे डीजल इंजन हो तो यहाँ पर कार्बोरेटर की जगह फ्यूल इंजेक्टर यूज होता है। ये सारे इसके पार्ट्स होते हैं। तो fuel feed system को मेनली पांच टाइप में डिवाइड किया गया है: gravitational system, pressure system, vacuum system, pump system और fuel injector system. चलिए हम एक एक करके सबको अच्छे से डिस्कस करते हैं। पहले हम बात करते हैं gravity system क्या होता है। यह है gravity system. फ्रेंड्स, इसके अंदर हमारा ग्रेविटी फोर्स का यूज किया जाता है फ्यूल को फ्यूल टैंक से डायरेक्टली कार्बोरेटर के अंदर एंटर करवाने के लिए। कुछ इस तरह ये हमारा फ्यूल टैंक है। इसके बॉटम से हम यहाँ पर टैपिंग लेते हैं जो कि डायरेक्टली हमारी आगे जाके कार्बोरेटर से यहाँ पर कनेक्ट होती है। ये हमारा कार्बोरेटर है। फ्रेंड्स, gravity system में एक चीज़ ध्यान रखने वाली होती है कि जो हमारा फ्यूल टैंक है ये हमेशा कार्बोरेटर से हाई एलिवेशन पे होना चाहिए। अगर ये हाई एलिवेशन पे नहीं होगा तो यहाँ पे ग्रेविटी फोर्स वर्क नहीं करेगा और फ्यूल की सप्लाई नहीं होगी। इसलिए यहाँ पे फ्यूल टैंक को हाई एलिवेशन पे रखा जाता है। इसकी सबसे अच्छी एडवांटेज ये है कि यहाँ पर हमारे fuel pump का यूज़ नहीं होता, फ्यूल डायरेक्टली फ्यूल टैंक से कार्बोरेटर में एंटर करता है, जिसके कारण हमारा जो सिस्टम है बहुत ही कॉम्पैक्ट हो जाता है और इकोनॉमिकल हो जाता है। चलिए अब हम सेकंड टाइप की बात करते हैं। सेकंड टाइप है फ्रेंड्स PressureSystem. ये PressureSystem क्या होता है? देखिए, PressureSystem उस सिस्टम को कहा जाता है जब हम यहाँ पे फ्यूल टैंक के अंदर प्रेशर डेवलप करें और यही प्रेशर फ्यूल को फोर्स करता है कार्बोरेटर में जाने के लिए। किस तरह? देखिए कुछ इस तरह हम यहाँ पे फ्यूल टैंक में एक अलग से एयर पंप इंस्टॉल करते हैं। यह एयर पंप क्या करता है? यह इस फ्यूल टैंक के अंदर एयर प्रेशराइज करता है। इस हाई प्रेशर होने के कारण यहाँ पे ये फ्यूल टैंक हमारा एयर टाइट होता है।
यहाँ पे एयर फ्लो होने के कारण फ्यूल बाय डिफ़ॉल्ट हमारे फ्यूल टैंक से कार्बोरेटर में एंटर करता है। इस केस में भी हमारा fuel pump की ज़रूरत नहीं होती और यहाँ पे एयर पंप को हम ड्राइव देते हैं, या तो हम इसे केम शाफ्ट के साथ अटैच करते हैं या फिर हम इसे इलेक्ट्रिकल सप्लाई देते हैं। इस तरह ये प्रेशर पे वर्क करता है, इसी कारण इसको हम Pressure System कहते हैं। चलिए तीसरा हम बात करते हैं Vacuum System की, कि Vacuum System क्या होता है। फ्रेंड्स, Vacuum System के अंदर हमारी वैक्यूम डेवलप होती है। कैसे? हमारे इंजन स्ट्रोक के दौरान जब हमारा पिस्टन टॉप डेड सेंटर से बॉटम डेड सेंटर की तरफ डाउनवर्ड मोशन करता है तो हमारे इंजन सिलेंडर के अंदर वैक्यूम क्रिएट होती है। यही वैक्यूम हमारे फ्यूल को फ्यूल टैंक से कार्बोरेटर की तरफ भेजती है, इसलिए यहाँ पे वैक्यूम का यूज़ होता है, इसलिए इसको Vacuum System कहा जाता है। चलिए बात करते हैं अब हम चौथे और इम्पोर्टेंट टाइप की, वो है हमारा Pump System. ये Pump System क्या होता है? फ्रेंड्स, Pump System वह सिस्टम होता है जिसमें हमें फ्यूल को सप्लाई करने के लिए पंप की हेल्प लेनी पड़ती है, इसलिए इसे Pump System कहा जाता है। ये मोस्ट फ्रिक्वेंट यूज़ होने वाला सिस्टम है हमारे ऑटोमोबाइल इंजन में। देखिए, ये मेरे Pump System का एक स्कीमेटिक डायग्राम है। इसके अंदर हमारा फ्यूल टैंक होता है। फ्यूल टैंक हमारे पंप से कनेक्ट होता है। यह पंप हमारा इस फ्यूल को फिल्टर के थ्रू होते हुए कार्बोरेटर में पहुंचाता है। यहाँ पे ये फिल्टर जो होता है फ्रेंड्स, ये हमारे फ्यूल के अंदर अनवांटेड मटेरियल को रिमूव करता है, जिसके कारण कार्बोरेटर अच्छा फंक्शन करता है। यहाँ पे कार्बोरेटर जो हमारा लिक्विड फ्यूल है उसको क्या करता है, उसको फ्रेंड्स ये एटोमाइज कर देता है। एटोमाइज क्या होता है फ्रेंड्स, ये हमारा मैकेनिकली लिक्विड को छोटे-छोटे पार्टिकल्स में ब्रेक करने का एक प्रोसेस होता है। फिर हमारा एयर फिल्टर से एयर आती है और यह दोनों मिलकर एक स्टाइकियोमेट्रिक मिक्सचर बनते हैं। यही मिक्सचर एयर फ्यूल का रेशियो भी कहलाता है। फिर यह रेशियो इंजन मैनिफोल्ड से होते हुए हमारे इनलेट वाल्व के थ्रू इंजन में एंटर करता है। इससे हमारा fuel pump main important role play करता है। यह fuel pump हमारा या तो मैकेनिकली होता है, और जो मैकेनिकली fuel pump होते हैं उनको हम केम शाफ्ट के थ्रू ड्राइव देते हैं, या फिर हमारा ये जो पंप है ये हमारा इलेक्ट्रिक भी हो सकता है। इलेक्ट्रिक पंप को हम इलेक्ट्रिक सोर्स के थ्रू सप्लाई देते हैं। फ्रेंड, पांचवें हम बात करते हैं FuelInjectorSystem की। बच्चों, FuelInjectorSystem क्या होता है? तो FuelInjectorSystem में हमारा कार्बोरेटर की जगह फ्यूल इंजेक्टर इंस्टॉल किया जाता है। फ्यूल इंजेक्टर का सेम फंक्शन है जैसे कार्बोरेटर का होता है, बट फ्यूल इंजेक्टर की एडवांटेज ये होती है, ये प्रॉपर क्वांटिटी को हमारे एटोमाइज फॉर्म में कन्वर्ट करता है और एयर के साथ मिक्स करके उसे इंजन मैनिफोल्ड के थ्रू इंजन में सप्लाई करता है। इसलिए यहाँ पे एयर फ्यूल इंजेक्टर का यूज़ आजकल ज़्यादा हो रहा है। Thank you for watching friends.